अगर आपने भी paytm business account create किया था बट आप उसे अब deactivate करना चाहते हो तो आप कैसे करोगे, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, जिससे आप काफ़ी आसानी से अपने paytm merchant account को deactivate कर सकते हो। आपने अपने शॉप के लिए paytm merchant account अगर लिया था तो आप उसे deactivate कर सकते हो अगर आपका शॉप क्लोज हो गया है या फिर कोई पेमेंट इशू है। तो इस वीडियो में मैं आपको क्लियर करूंगा कि आप कैसे उसे deactivate करोगे। सो बने रहिए आप लोग लास्ट तक वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं। आपको अपने पेटीएम एप्लीकेशन में आ जाना है। अब यहाँ पे पेटीएम एप्लीकेशन में आने के बाद आपको अपने प्रोफाइल पर क्लिक करना है, जो कि आप लेफ्ट साइड में देख पा रहे हैं। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, पर्सनल और यहाँ पे बिजनेस। तो यहाँ पे हमने बिजनेस अकाउंट लिया था अपने शॉप के लिए, बट इसे हम deactivate करना चाहते हैं। तो आप बैक आएंगे और स्क्रॉल करके आपको सिंपली नीचे आ जाना है। अब यहाँ पे नीचे आने के बाद आपको मिलेगा become a merchant. तो यहाँ पे हमने मर्चेंट अकाउंट लिया था बट हम इसे deactivate करेंगे, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपके सामने आपका मर्चेंट अकाउंट यानी कि बिजनेस अकाउंट ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको इसे deactivate करने के लिए ऊपर यहाँ पे नजर आएगा view Q R code and यहाँ पे मर्चेंट सेटिंग और रिक्वेस्ट पेमेंट। तो यहाँ पे आपको बीच वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, मर्चेंट सेटिंग के ऑप्शन पर। तो यहाँ पे हम deactivate करेंगे इसे। सो आपके सामने यहाँ पे मर्चेंट सेटिंग ओपन हो जाएगी और यहाँ पे आपको मिलेगा बिजनेस प्रोफाइल, कई सारे ऑप्शन मिलेंगे आपको। बिजनेस प्रोफाइल पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपका बिजनेस अकाउंट ओपन हो जाएगा, जिसे आप deactivate कर पाओगे। आपका मोबाइल नंबर, नेम आपको नज़र आएगा और यहाँ पे मर्चेंट आईडी आपको नज़र आएगी और यहाँ पे जीएसटी नंबर यहाँ पे नहीं है तो इसकी वजह से यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा है। अब यहाँ पे आपको deactivate करने के लिए नीचे आपको मिलेगा deactivate अकाउंट और यहाँ पे आपको मिलेगा by deactivating your account you will no longer be a merchant with us. तो यहाँ पे आपको नीचे deactivate अकाउंट पर क्लिक करना है और यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है आपको। सो, यहाँ पे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पे deactivate अकाउंट और यहाँ पे कुछ दिया हुआ है, रीड कर सकते हो आप इसे, या फिर नीचे आपको मिलेगा प्रोसीड का ऑप्शन, सिंपली आपको इसे प्रोसीड कर देना है। सो, अब आपके सामने कुछ तरह का इंटरफेस आएगा। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं सेलेक्ट रीजन फॉर deactivation और नीचे आपको मिलेगा सेलेक्ट रीजन फॉर लीविंग। तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। पहला unable to add money to wallet और दूसरा यहाँ पे पे आउट रिलेटेड रीजन और यहाँ पे आपको शॉप बिजनेस क्लोज, यानी कि आप अपने बिजनेस को यानी कि जो भी आपका शॉप है उसे आप बंद करना चाहते हो, इसकी वजह से आप बिजनेस अकाउंट deactivate करना चाहते हो, या फिर आपको पैसे लेने में कोई प्रॉब्लम हो रही है। तो यहाँ पे आप कोई एक रीज़न सेलेक्ट कर लोगे। सो यहाँ पे रीज़न सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे मिलेगा deactivate का ऑप्शन, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आप थोड़ा सा वेट करेंगे तो आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। बट यहाँ पे आपके सामने पॉपअप आएगा कि आपका अकाउंट एक या दो दिन में deactivate हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और आपका अकाउंट आसानी से क्लोज़ कर दिया जाएगा। सो इस तरह से आप आसानी से अपने बिजनेस अकाउंट को यानी मर्चेंट अकाउंट को deactivate कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो। सो I hope कि आप लोग को ये छोटी सी वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि वीडियो कैसा लगा आप लोग को।